नमस्कार दोस्तों, आपका Naresh टेक चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों इस वीडियो में आपको geyser के कनेक्शन के बारे में बताऊंगा, पूरी wiring पूरी डिटेल में बताऊंगा इसकी geyser की wiring कैसे होती है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये geyser wiring है। तो दोस्तों इसमें क्या क्या geyser में क्या क्या लगा होता है। नंबर 1, एक असेंबली होती है जो 6 से लेके 9 नट तक उसको लगे होते हैं, जहाँ 6 होंगे, जहाँ 8, जहाँ 9, कई बार 10 भी होते हैं। तो ये असेंबली उसमें होती है। और उसमें क्या होता है कि दूसरा एक उसमें एलिमेंट लगा होता है। एलिमेंट किसी भी प्रकार का हो सकता है, छोटे ट्रायंगल में हो सकता है, जहाँ राउंड शेप में हो सकता है, जहाँ ट्रायंगल एक बड़ा आता है। वो जो उषा में लगता है वो थोड़ा बड़ा साइज में लगता है। तो दोस्तों ऐसे ही इसमें एक थर्मोस्टेट होता है। geyser कोई भी हो सकता है, उसमें जो पार्ट्स लगे होंगे यही होंगे, थोड़ा शेप में फर्क हो सकता है, बाकी जो उसमें मटेरियल जो लगा होगा, ये सारा पार्ट्स लगे होंगे वो यही होंगे। तो इसमें एक थर्मोस्टेट जो होता है, उस थर्मोस्टेट एक आता है पाइप में होता है, उसको कॉपर पाइप में बना होता है ऊपर से और नीचे उसको कनेक्शन का दिया होता है। और एक होता है wiring वाला, उसमें कॉपर वायर लगी होती है। तो थर्मोस्टेट कोई भी हो सकता है। ऐसे ही इंडिकेटर होते हैं, उसमें एक किसी में एक लगा होता है, जहाँ किसी में दो इंडिकेटर लगे होते हैं, और एक उसमें मेन लीड रहती है जिससे कनेक्शन दिया जाता है। तो दोस्तों ये हो गए इसके geyser में लगने वाले पार्ट्स। अब हम वीडियो में आगे देखते हैं इसके कनेक्शन किस प्रकार होते हैं। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको बताता हूँ, ये इसकी wiring diagram है। तो दोस्तों इसमें ये इस तरह शेप होती है उसकी असेंबली की, और उसमें ऐसे नट लगे होते हैं। जब आप ओपन करते हैं geyser को तो उसमें इस प्रकार आपको अंदर से दिखाई देगा। तो उसमें ये सेंटर में एलिमेंट लगा होगा, वो किसी भी शेप में हो सकता है, ट्रायंगल में भी हो सकता है, राउंड में भी हो सकता है। तो जहाँ फिर उसको दो चीनी के एलिमेंट लगे होते हैं, उसमें दो ऐसे शेप बनी होंगी राउंड वाले, राउंड शेप में वो भी हो सकते हैं एलिमेंट। तो एलिमेंट की शेप कोई भी हो सकती है। और एक यहाँ पे एक होल होगा जहाँ पे थर्मोस्टेट लगेगा। और ऐसे ही इसमें ये दो इंडिकेटर दिखाए होंगे। ये एक पाइप, इधर दो पाइपें लगी होंगी जो जिसमें से वाटर सप्लाई जाता है, इसमें से इनलेट होगी एक साइड और एक साइड आउटलेट होती है। तो दोस्तों इसी प्रकार अब बात करते हैं इसके कनेक्शन की।
तो दोस्तों ये आप देख रहे होंगे, ये मैंने एक लीड बनाई है। लीड में से तीन वायरें निकलती हैं, एक रेड कलर की होगी, एक ब्लैक कलर और एक ग्रीन। तो जो ग्रीन होगी वो geyser के यहाँ पे नट के साथ आप इसको अर्थ कर सकते हैं, और जो ब्लैक वाली होगी वो आपने देख लें, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कनेक्शन उसी प्रकार आपने करने हैं। और ये बिल्कुल इजी वे में मैंने आपको बताया है ताकि आप कभी भी एलिमेंट चेंज करें, आपके कनेक्शन टूट जाते हैं, आपको नहीं पता चलता, तो आप इसको आसानी से यहाँ से देख के भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये मैंने इसको एक थर्मोस्टेट बनाया हुआ है, ये एलिमेंट है और ये इसके दो इंडिकेटर हैं जो इसको शो करते हैं कि ऑन है या कट है। तो दोस्तों जैसे पहले देखते हैं हम इसकी जो वायर है रेड वाली वो हमको कहाँ पे देनी है, ये थर्मोस्टेट में जाएगी। थर्मोस्टेट से होके ये चले जाएगी इसमें एलिमेंट के, यहाँ से क्रॉस होगी, इस साइड आ जाएगी पावर और ये चले जाएगी एलिमेंट को। और ये दूसरी जो ब्लैक है ये चले जाएगी एलिमेंट के दूसरे पॉइंट पे। तो इसी प्रकार ये थर्मोस्टेट का आपका कनेक्शन हो गया कि आपको ये दोनों वायर पहले रेड लगानी है इसको थर्मोस्टेट के एक पॉइंट को, और ब्लैक लगानी है एक एलिमेंट के पॉइंट को, और जो एक एलिमेंट और थर्मोस्टेट का पॉइंट बचेगा इसको आपस में आपने कनेक्ट कर देना है, जंपर डाल के इसको आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो दूसरा अब आ गई एलिमेंट को पावर पहुंच गई, अब रह गया आपको ये दो इंडिकेटर। तो इंडिकेटर जो हम लगाएंगे इसमें फंक्शन रहता है कि जब हम geyser को ऑन करते हैं तो सबसे पहले एक geyser का एक जो इंडिकेटर है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है, मतलब कि वो ऑनलाइन होता है। जैसे ही हम पावर देंगे, पावर सप्लाई जाएगी इसमें, तो ये एक geyser का जो इंडिकेटर है वो ऑन हो जाएगा। वो ये वाला इंडिकेटर है, इसके कनेक्शन इस प्रकार के हैं। इसकी एक वायर आपने देनी है इस न्यूट्रल वाली वायर के साथ जो एलिमेंट को दी हुई है, और दूसरी जो वायर है ये भी एलिमेंट को दूसरी साइड जहाँ पे इसकी मेन वायर लगी है रेड वाली, तो ये उसके साथ आपको कनेक्ट कर देनी है। जो यहाँ से थर्मोस्टेट से पावर आ रही है दूसरे पॉइंट पे, वहां पे इंडिकेटर की दूसरी वायर भी आपको ज्वाइंट कर देनी है। ये एक इंडिकेटर के कनेक्शन हो गए। अब जो जे वाला इंडिकेटर ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत से लोगों को जब कनेक्शन करते हैं तो इसका उनको भूल जाते हैं कि ये कैसे लगा था, वायर कैसे थी, ये कैसे कट हो जाए। जैसे ही आपका पानी गर्म होगा, geyser कट करेगा, तो जे वाला इंडिकेटर बंद हो जाएगा और ये दूसरे नंबर वाला जो इंडिकेटर है ये अपने और ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। तो इसलिए है इसकी जो wiring है ये आपको सिंपल मैं एक तरीका बता रहा हूँ, ये आप इसको आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोग इसको भूल जाते हैं जी इसकी वायर कहाँ लगी थी, कैसे देंगे। तो इसको देख लीजिए जी, आपने कुछ नहीं करना, इसकी दोनों वायर आप देख लीजिए, ये मैंने लगाई हुई है यहाँ से आके एक थर्मोस्टेट के इस साइड पॉइंट पे, और एक जो वायर है वो दूसरे इन्वर्टर के इसके थर्मोस्टेट के दूसरे पॉइंट पे लगाई है। तो इस प्रकार हमारे ये दोनों इंडिकेटर के कनेक्शन भी हो गए।
Element के भी हो गए और थर्मोस्टेट के थ्रू इसको पावर एलिमेंट को चलेगी। और ये आपको ये मैंने यहाँ पे असेंबली का बताया हुआ है, जैसे ये जो थर्मोस्टेट है यहाँ पे आ जाएगा, एलिमेंट इस ट्रायंगल में आ जाएगा और इंडिकेटर ये दो हैं यहाँ पे लगे होंगे। तो इस प्रकार आपको ये आप इसको आसानी से कर सकते हैं। तो ये देख लीजिए, इसको आप स्क्रीनशॉट मार के भी रख सकते हैं, इसको आप अपने काम में इसको ला सकते हैं। तो दोस्तों अगर कोई मेरी वीडियो में आपको नहीं समझ आया तो आप मुझे दोबारा कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर कोई गलती लगी हो तो भी आप मुझे बता सकते हैं। तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मैं आपको ये geyser की जो wiring है ये मैं आपको असेंबली में पूरा प्रॉपर पार्ट्स के साथ फिट करके नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मेरी ज़रूर देखना, क्योंकि मैंने ये जो कनेक्शन किए हैं ये मैं सेम कनेक्शन उसी वीडियो में करूंगा, तो आप उसको देख सकते हैं। Thank you.